आपसे कह रही हूँ कि घर में एक टीवी ले आइए, पर आप है कि सुनते ही नहीं।
अरे भाग्यवान, नया टीवी कितना महँगा आता है, तुम्हें पता भी है।
मैं कुछ नहीं जानती, नया हो या पुराना, आज शाम तक इस घर में टीवी आ जाना चाहिए। हाँ। रामू टीवी लेने घर से निकल पड़ता है।
अरे नया हो या पुराना, टीवी तो टीवी होता है। एक काम करता हूँ, कहीं से पुराना टीवी खरीद लेता हूँ, कम कीमत में मिल जाएगा।
चलते चलते उसकी नज़र एक कबाड़ी की दुकान पर पड़ती है।
क्यों भाई, तुम्हारे पास कोई पुराना टीवी है क्या?
कबाड़ी वाला कुछ सोचते हुए कहता है,
हाँ एक टीवी है लेकिन बहुत ही खतरनाक है।
फिर कबाड़ी वाला टीवी का रिमोट दिखाते हुए कहता है,
रिमोट के इस लाल बटन को कभी मत दबाना वरना एक खतरनाक चुड़ैल टीवी से बाहर आ जाएगी।
<laughs> मज़ाक अच्छा कर लेते हो। चलो, मैं टीवी लेके चलता हूँ।
उसी रात रामू अपनी पत्नी के साथ टीवी देख रहा होता है कि तभी
कबाड़ी वाला कह रहा था कि इस लाल बटन को दबाते ही एक चुड़ैल टीवी से बाहर निकल आएगी। चलो, आज इस चुड़ैल को भी देख लेते हैं।
रामू के बटन दबाते ही एक डरावनी चुड़ैल टीवी से बाहर निकल आती है।
किसने मुझे जगाया?
अरे अरे मर गया, अरे अरे, ए भाग्यवान, ये तो ये तो बहुत डरावनी है।
अरे ये आपने क्या कर दिया? अब हमारा क्या होगा? ये चुड़ैल तो हमें खा लेगी।
अरे ऐसे कैसे खा लेगी? मैं भी देखता हूँ।
अच्छा तू मुझे बहुत हल्के में ले रहा है। अभी तुझे मज़ा चखाती हूँ।
चुड़ैल रामू का हाथ पकड़ लेती है।
अब तू मेरे साथ टीवी के अंदर चलेगा। मैं अकेली बोर हो गई हूँ।
अरे नहीं नहीं चुड़ैल दीदी, मैं तो मज़ाक कर रहा था, मुझे छोड़ दो। अरे भाग्यवान, तुम वहाँ खड़ी खड़ी क्या देख रही हो? मुझे बचाओ।
अब तुझे कोई नहीं बचा सकता।
इस तरह चुड़ैल रामू को अपने साथ टीवी के अंदर ले जाने की कोशिश करती है।
अरे कहाँ लिए जा रही है चुड़ैल? छोड़ मुझे। अरे कोई बचाओ, अरे बचाओ, अरे बचाओ।
रामू की पत्नी रामू का हाथ पकड़कर खींचने लगती है। अरे चुड़ैल, छोड़, मेरे पति को छोड़। तभी शोर शराबा सुनकर बाहर खड़े लोग अंदर आ जाते हैं और रामू का हाथ पकड़कर खींचने लगते हैं।
अरे भाइयों, ज़ोर लगाओ, छोड़ना मत। हाँ हाँ।
अरे, ये क्या? इतने सारे लोग कहाँ से आ गए? लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कितना भी ज़ोर लगा लूँ, मैं इसे नहीं छोड़ने वाली।
अरे क्या कर रहे हो बिरजू भाई? खाना खा के नहीं आए क्या? मुझे बाहर निकालो। अरे ज़ोर लगा तो रहा हूँ। ये चुड़ैल तो मुझे खा जाएगी। बचाओ बचाओ बचाओ!
तभी रामू की पत्नी उसके ऊपर पानी डाल देती है। अरे क्या बचाओ बचाओ चिल्ला रहे हो? टीवी लेने कब जाओगे जी? रामू अपने आप को देखता है और सब कुछ सपना था समझकर खुश हो जाता है और टीवी लेने बाज़ार की ओर चल पड़ता है। तभी उसे रास्ते में एक कबाड़ी की दुकान पर टीवी दिखाई देता है।
टीवी ले लो, टीवी। बहुत कम दाम में सस्ता टीवी ले लो।
उस टीवी को देख रामू को चुड़ैल की याद आ जाती है और वो घबरा जाता है।
अरे बाप रे, नहीं नहीं, मुझे मरना है क्या? मैं तो नया टीवी ही लूँगा।